कि अधियो आफिस ही होगी कोट ही होगी एन माड़ी नाले नानू अलो माड़ा ला आंता हेल तरग नी वेता ने हाँ वेरी गूड नजिन अशेररशिमोगा में एक ऐसा मामला पेश आया है जो हर वालिदाय के लिए लब्हें फिक्रिया है महज मास्क ना पहने पर कॉलेज के प्रिंसिपल्ने स्ट्धेस्टेम्डयंट के साथ मारपट की है और उसके वालिदायं के साथ बतस लुग की ये मामला शेर शिमोगा की मलनाड प्रे यूनिवर्सिटी कॉलेज का है जहां के प्रिंसिपल सुदेश राज अरस्त ने अपनी ही कॉलेज के स्टूडेंट की बेरहमी से पिटाई कर दी है स्टूडेंट का जर्म बस इतना था कि वो भूल कर बगार मास के कॉलेज जला गया स्टूडेंट के इस गुनाह अजीम पर जनाब प्रिंसिपल साहिब इस खदर तैश में आ गए कि इन्होंने अपने ही स्टूडेंट की साथ पेशावर मुद्रिमों जैसा सुलूप करते हुए पहले तो उसकी पिटाई की फिर उसके वालिद मुहम्मद सूफी जो इयाज नगर सातें क्रॉस के रिहाईशी है उन्हीं फोन करके ये कहते हुए बुलाया गया क्यों कॉले जाकर अपने बेटे को लेकर जाएं अचानक कॉलेज से कॉल करके बुलाया जाने पर मुहम्मद सूफी यानि स्टूडेंट के वालिद घबरा कर फॉरन कॉलेज पहुंचे तो उन्हीं पता चला कि उनके बेटे को मास्क ना पहनने की वजह से बेरहमी से मारा गया है मुहम्मद सूफी ने प्रिंसिपल से बात करने की कोशिश की तो प्रिंसिपल ने उनके साथ भी बत्तमीजी करते हुए उनके साथ दहशत गरदों जैसा सुलूप किया जबके वीडियो में बच्चे के वालिद मुहम्मद सूफी प्रिंसिपल से मुसलसल बात करने की कोशिश कर रहे हैं और उनका लहजा नर्मी भरा है लेकिन जनाब प्रिंसिपल साहिब का पारा तो साथ में आसमान पे चड़ा है एक जगे रुक कर बात करने के बजाए बच्चे के वालिद को परिशान करने के लिए जान बूच कर अपने पीछे घुमा रहे हैं ये महस लिबास की वज़े से सब कुछ हो रहा है वीडियो में आप खुद देख सकते हैं कि किस तरह से प्रिंसिपल कहलाने वाला ये शख्स गुंडों जैसी हरकत करते हुए अपनी मूचों को ताव दे रहा है मानो एक बच्चे की पिटाई करके इस जनाब ने कोई खिला पतह कर लिया हो जबके जनाब प्रिंसिपल सुदेश राज अरस का खुद अपना चहरा नंगा है जिस मास्क को बहाना बना कर भरी क्लास के आगे एक बच्चे की पिटाई की गई वही मास्क इन साहिब ने भी नहीं पहना ऐसे में अब इन जनाब को सजा कौन सुनाएगा इनी मास्क पहनना कौन सिखाएगा एक तो खुद चोरी उपर से जनाब प्रिंसिपल की सीना जोरी तो देखें इम्तिहानात के खरीब ये बच्चे के वालिद मुहम्मद सूफी साहिब से कहते हैं कि वो अपने बेटे की टी सी लेकर चले जाएए प्रिंसिपल का रवया देखते हुए बच्चे के वालिद ने जब मौखे की वीडियो बनानी चाहिए तो प्रिंसिपल ने अपनी मुच्छों को दुबारा ताओ देते हुए एक बाप के आगे उसके बेटे को तालिम से महरुम कर देने की धंकी देते हैं और घमन्ट में चूर प्रिंसिपल ने यहां तक कह दिया किस के पास जाकर शिकायत करते हो करो मैं भी देखता हूँ नाजरें वीडियो में आप खुद देखें कि एक उस्ताद मेमारे फॉर्म कहलाने वाले इन जनाब की गुंडों जैसी बाडी लैंग्वेज जो अपने किये पे मौजरत चाहने या इजहार शर्मिंदगी के बजाए अपनी दस सेंटिमेटर लंबी मूचों को कैसे ताओ दे कर खुद को ना जाने कि सल्तनत का राजा महराजा समझ रहे हैं माना ये जनाब अपने नाम से सुदैश राज अरस हैं लेकिन ये तो खुद को सच में किसी रियासत सल्तनत के जहांपना समझ बैठे हैं और ये ये भूल चुके हैं कि वो एक टीचर एक उस्ताद हैं जिनके हातों में देश का मुस्तख्बिल है मुझे अलो माडला यालो मनाध सुदैश ना वादला याल्ट हैं कि में हादला है जिलीक संव औलोग के नान बंदिल अलाए सार, आं निम्मात्र旗 बंधीनी मात स्रीतना हॡ़ा, स्वमेनिभि पश्टेली मक्रण नीए विध्या कलस्तरा जिम्मुद्दिल के टंक हाणि अठालु यहांगाहँ पाड़ा निव्हा था इस निम्मत्रा इरुते अलावस तंसर नाघ वीडियो तेख्दिवा थे इसे प्लास श्यूराइब क्लास प्ते अल्डी ना बंदे यिए द वर बंदी यलाओी यद बंदी अल्लाय चाहिश पर खेली आलो मडला हंता हैं थी खेल हुप घर्टी, आप द आऑना है कुलरो मेर्व घेलते हैं वी रिचिंगे पोलीचे कहतना है ऐसे सब्सक्राइब गाद सñक्राद beti आना आनानो अलो मादलस फेलध न बताने अलो मादलस ह्यूद शूटै कर्सक्रेश जितो पहला बंगा था मनेर ऐसल पहला इंस्ट्टुटीट pię क मैं पहले एक्चाम कोड़त आ रे निम्काले जले बन सेर सी नन्विद्या कल्स पे कौनताना निल लाँ हेड़ी सर, अलो मार तेरा इलाँ हेड़ी समी अलो मार लाँ सर, टेंक यू बहरहाल नाजरीन, टीचर की इस हरकत पे भारत का खानून क्या कहता है आपकी और इन जैसे प्रिंसिपल्स की और टीचर्स की जानकारी के लिए हम ये भी बता दें कि भारतिया खानून के मताबिख टीचर्स का स्टूडेंट्स को मारना या किसी भी खिसम का मेंटली और फिजिकली तशदूर गेर खानूनी है सेक्शन 23 चार्ड प्रोडेक्शन एक्ट के तहट वालिदें उस टीचर के खिलाफ केस बुक कर सकते हैं जिसके नतीजे टीचर को तीन महीने से एक साल तक की सजा भी हो सकती है बावजुद मुल्क भर से इस तरह के मामलात सामने आ रहे हैं जहां टीचर्स प्रोफेसर्स की जानिब से बच्चों के साथ तासुबाना रवया इफ्तियार किया जा रहा है ऐसा ही एक मामला मनिपाल में पेश आया था जहां मेडिकल कॉलेज के प्रोफेसर ने एक मुस्लिम मेडिकल स्टूडेंट को कसाब नामी एक दहशतगर्द के नाम से कसाब कहकर पुकारा जिस पर medical student ने objection करते हुए प्रोफेसर की इस हरकत पे टोकते हुए खुद को एक दहशतगर्द के नाम से पुकारने पर मजबमती एहतेजाज किया, जिसकी वीडियो भी social media पर रखो वाइरल हुई थे. करें से आम हो DO? करें से कमたॉथ रखो एहुन कि घुकेश करें भी ए 시 करा मंघस करते हुए जिसके चैभ צारी किया जा प्रोब्स अन्यां बाहिए जाँके लिए फार भी परोपसेधाट इ्रक्र्ण के तलessäण्यारि मुन्यां यह सायए प्र रटованसMom इस नुट पुए विजी नेili फिर फोलो दोड़ेर आपनी नुट पुएबर। नाजरीन हमारे माश्रे में और हर इसान की जिंदगी में एक उस्ताद का मफा कुछूंग अगुछ लेकिन अक्सर आखात असातिजा ये भूल जाते हैं कि माश्वे ने इनी जिस मुखाम पर रखा है और माश्वे को लेकर इनकी जिम्मेदारियां क्या हैं। वालिदین अपने बच्चों का मुस्तग्मिल समार ने उनकी बहतर तालिम तर्वियत के खातिर लाखों का पैसा खर्श करके स्कूल कॉलेजिस में दाखला दिलवाते हैं। लेकिन अफसुस के आज विद्या का मंदिर कहे जाने वाले तालिमी इदारे भी तास्व की आख से बच्च नहीं पाए। हर टीचर की जिम्मेदारी है कि वो अपने स्टूडेंट को वालिदین के खदर इज़त और एहतराम करना सिखाए। अगर वही बिलावजे बच्चों की पिटाई करने लग जाएं। बच्चों के वालिदین के साथ बुरा सलुक करके उन्हीं नीचा दिखाने की कोशिश करेंगे तो बच्चों के नाजुक जहिन पर क्या असर पड़ेगा। बच्चे ने अगर मसलसल मास्क नहीं पहना तो उसको समझाने डराने के और भी तरिखें हैं। लेकिन एक बच्चे को पेशावर मुझ्रिमों की तरह सजा देना पूरी क्लास के आगे जदवकॉप करते हुए उसकी इज़त नफस मजरू करना गेर इंसानी आमल है। उसमे मज़ीद सितम कि उसके वालिदें के साथ देह्शत गर्दों जैसा सुलूप इस पूरे वाकिये के बाद एक कम अमर बच्चे के जहिंग पर कितने खतरना कसरात पड़ सकते हैं। इसका अंदाजा लगाना भी मुश्किल है। जिस खौम ने भारत को अबुलकलाम रहा है। तास्ब की आज में जल रहे इन संगी जहनियत के लोगों की वज़े से आज भारत हज़ारों अबुलकलाम और मेजर अबुलहमीच जैसे हीरों से महरूम होता जा रहा है। इंतेजामिया को चाहिए कि ऐसे फिर्ख़परस्तों के खिलाफ सख से सखत कारवाई करे ताकि कोई दूसरा बच्चा इस नफरत का शिकार ना बने। साथ ही खावम के रहनुमा और दानिशवरों की जिम्मेदारी है कि वो भी जलसे जलूसों से जरा हिट के मुसल्मानों में खानूनी आवेरनेस लाएं ताकि हमारे हालात बहतर बन सकें क्योंकि आज मुसल्मानो के हालत जार का सबसे बड़ी वज़े हमारी लाइल्मी है।